नमस्कार साथियों, 2022 में जो इंग्लिश का पेपर हुआ है 316 डबल ई, उसमें मैं आपको सेक्शन ए कंप्लीट करा चुका हूँ। सेक्शन बी में हम एक आर्टिकल का अध्ययन कर चुके हैं। आज हम सेकंड आर्टिकल का अध्ययन करेंगे, Dowry System यानी कि दहेज प्रथा। आप प्लेलिस्ट में विजिट करें, 2022 और 23 के सभी को क्वेश्चन पेपर आपको देखने को मिल जाएंगे। तो देखिए, बहुत आसान शब्दों में आप इसका आंसर लिखेंगे। सबसे पहले पैराग्राफ में आप लिखेंगे द Dowry System यानी कि दहेज प्रथा इज अ कर्स, एक अभिशाप है फॉर द सोसाइटी, समाज के लिए, यानी कि दहेज प्रथा समाज के लिए एक अभिशाप है। It is really blot on our society, इसे हमारे समाज से वास्तव में नष्ट कर दिया जाए या मिटा दिया जाए। द ईविल ऑफ डाउरी यानी दहेज की बुराई is a deep rooted one यानी कि गहरी जड़ों में से एक है। द सिस्टम, यह पद्धति, has made the condition of women very miserable यानी कि यह पद्धति महिलाओं की स्थिति को बहुत दयनीय बना दी है। अनलेस, जब तक, दिस सिस्टम, यह पद्धति, इज एबॉलिश्ड, पनपती रहेगी, इंडियन सोसाइटी, भारतीय समाज, can never, can make no progress, कोई भी उन्नति कर नहीं सकता है। कहने का मतलब है जब तक दहेज जैसे जो भी प्रथाएं हैं वह भारतीय समाज में पनपती रहेंगी तो भारत कभी भी उन्नति कर नहीं सकता है। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। उसके बाद आगे लिखेंगे द डाउरी इज बेसिकली यानी कि जो दहेज है उसका विशेष आधार है द कैश, नगद के रूप में, ज्वेलरी, आभूषणों के रूप में, फर्नीचर, फर्नीचर के रूप में, प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी के रूप में, एंड अदर आइटम्स या फिर अन्य आइटम के आधार पर। गिवन, जो प्रदान किया जाता है, बाय ब्राइड्स ग्रूम, ब्राइड्स फैमिली यानी कि दुल्हन के परिवार के द्वारा, टू ब्राइड ग्रूम यानी कि दुल्हन के प्रति, दूल्हे के प्रति, एंड हिज पेरेंट्स और उनके माता पिताओं के प्रति, during the event of marriage यानी कि विवाह के, आ, अवसर के दौरान। ये सभी आप लिख सकते हैं। This is called dowry system, इसी को आप दहेज कहते हैं या दहेज प्रथा कहते हैं। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आगे लिखेंगे it has been prevalent in India for many centuries यानी कि यह भारत में बहुत शताब्दियों से चला आ रहा है। Dowry started before the British period यानी कि जो दहेज है वह ब्रिटिश समय है उसे भी पहले प्रारंभ हुआ था। The idea behind the dowry system यानी कि दहेज प्रथा के पीछे का जो विचार है वॉज टू मेक श्योर, वह इस बात को आश्वस्त करना है that the bride will be financially stable after getting married, कि जो ब्राइड है, दुल्हन है, वह शादी के बाद फाइनेंशियली रूप से स्टेबल यानी कि बिल्कुल स्थायी हो जाएगी। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अगले पैरा में आप लिखेंगे, ज़्यादा बड़ा नहीं है ये।
The intention was very clear, तो इसके पीछे का जो इरादा है वह बहुत ही स्पष्ट है। ब्राइड्स पेरेंट्स यानी कि जो दुल्हन के माता पिता हैं, यूज्ड टू गिव वे प्रदान करते हैं मनी धन, लैंड भूमि, ईटीसी यानी और सी चीज़ों को, to the bride as gift, as a gift यानी कि दुल्हन को एक उपहार के रूप में। टू मेक श्योर यानी आश्वस्त करने के लिए, दैट देयर डॉटर कि उनकी पुत्री विल बी हैप्पी खुश रहेगी, एंड इंडिपेंडेंट और स्वतंत्र रहेगी यानी कि इंडिपेंडेंट आत्मनिर्भर रहेगी, आफ्टर गेटिंग मैरिड यानी कि विवाह करने के बाद। आगे देखिए अगले पैराग्राफ में आप लिखेंगे but now this system has completely changed, लेकिन अब यह प्रथा बिल्कुल पूरी रूप से बदल चुकी है। पेरेंट्स ऑफ ब्राइड ग्रूम यानी कि दूल्हे के माता और पिता are looking at their sons अपने पुत्रों की ओर देखते हैं, एज अ सोर्स यानी कि एक स्रोत के रूप में, ऑफ इनकम यानी कि इनकम के। It has become a great issue, यह एक बहुत बड़ा इशू बन चुका है इन अवर सोसाइटी हमारे समाज में। पेरेंट्स यानी कि माता पिता स्टार्टेड यानी कि प्रारंभ कर दिए हैं हेटिंग देयर डॉटर्स अपनी पुत्रियों से घृणा करना, यानी कि माता पिता अपनी पुत्रियों से घृणा करना प्रारंभ कर दिए हैं। दे कैन नॉट अफोर्ड वे सहन नहीं कर सकते हैं to have a girl child यानी कि एक लड़की को बच्चे के रूप में। ये बात सही भी है दोस्तों, इतना दहेज कहाँ से लाएंगे। आगे देखिए दैट इज भाई यही कारण है, दे आर इंटेंशनली वे इरादे पूर्वक इन्फेंट गर्ल यानी कि या सॉरी किल्ड, यहाँ किल्ड लिख लेना, दैट इज वाई इसी कारण से दे आर किल्ड यानी कि वे जान से मार देते हैं इंटेंशनली यानी कि इरादे पूर्वक इन्फेंट चाइल्ड एक नवजात लड़की को। मैनी वुमेन बहुत सी महिलाएं आर किल्ड मार देती हैं बिकॉज ऑफ डाउरी यानी दहेज के कारण। बहुत सी महिलाएं अपनी बच्चियों को दहेज के कारण ही मार देती हैं। Dowry system is good यानी कि जो दहेज प्रथा है वह अच्छा है, इफ यदि इट इज कंसिडर्ड इसे समझा जाए एज अ गिफ्ट एक उपहार के रूप में, गिवन टू ब्राइड जो दुल्हन को दिया गया है बाय हर पेरेंट्स उसके माता पिता के द्वारा, तब तो यह सही है। इफ द ग्रूम्स यानी कि जो दूल्हा है या दूल्हे के पेरेंट्स माता पिता हैं आर डिमांडिंग वे मांग कर रहे हैं मनी धन की, इट इज रॉन्ग तो यह गलत है एंड इलीगल और गैर कानूनी है। तो देखिए बिल्कुल आसान सटीक शब्दों में आपने इसका आंसर लिख सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट अवश्य छोड़ें दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.